तो दोस्तों आज हमें एक ऐसी लड़की की जर्णी देखेंगे जो अपने प्रिंस को माउस से वापस इंसान बनाना चाहती है और इसमें उसकी मदद करती है एक नो सिख्या जादूगर तो चलिए शुरू करते हैं तो मूवी की शुरू में हमें एलेक्स नाम के एक प्रिंस के बारे में बताया जाता है जिसे एक विच ने खांदानी दुश्मनी के कारण माउस में बदल दिया और उसकी जगाए एक फेक प्रिंस ओलाफ को बिठा दिया फिर एक दिन उनके राजे में एक एला नाम के लड़ होता है और वो अपनी लाइफ पावर उसे दे कर वापस माउस बन जाता है तब से एला और उसके फ्रेंड्स कोई ऐसा तरीका ढून रहे हैं जिससे वो एलेक्स को फिर से इनसान बना सके ऐसे ये एक दिन क्रिस्टल भागती हुई एला के पास आती है और बताती है कि उसने श्राब को तोडने वाला स्पेल ढून लिया है इसके लिए वो उने कुछ चीजे लाने को बोलती है जैसे ब्लैक फैदर, रेंबो एग और ब्लू फ्लावर का स्टैमिन इन सब को मिला कर वो एक मैजिकल पोशिन बनाती है लेकिन एलेक्स पर इसका कोई असर नहीं होता और नाम डॉक्टर नोईटोल है और उन्हें लगता है कि वो शायद उनकी मदद कर सकता है एला एलेक्स से वहीं पैलेस में रुखने को कहती है और अपने दोस्तों के साथ उस ओथर के घर पहुच जाती है वो देखते हैं कि उसका घर मैजिक से भरा हुआ है लेकिन बहुत मु वो उनके सामने आने से मना कर देता है तब एला उसे सारी बात बताती है और उसकी प्रॉब्लम सुनकर वो उनसे मिलने को तयार हो जाता है वो देखते हैं कि ये डॉक्टर असल में एक टोटो इस है और उसे अपने नॉलेच पर बहुत ही घमंड है थोड़ा भाव खाने के बात वो फाइनले उन्हें एक लू देने को तयार हो जाता है और बताता है कि तुम्हारी मदद लाइफ स्टॉन नाम का एक जैम ही कर सकता है जो समूंद रपार फोरस क्वीन के कैसल में रखा हुआ है लेकिन साथ ही वो उन्हें वोन भी करता है कि वहां तक पहुँचना ब प्रिस्टल फ्रस्ट्रेट होकर उस पर अपना मैजिक यूज़ करती है और इससे क्लाउड को भी गुस्सा आ जाता है एला समझ जाती है कि वो तो बस उनके साथ खेलना चाता है और जल्दी ये उसमें और क्लाउड में दोस्ती हो जाती है एला फाइनली उसे अपनी क्रिस्टल उदास हो जाती है आगे हम उन सब को उस कैसल की और जाते वे देखते हैं और एला नोटिस करती है कि क्रिस्टल का मूर अचानक से खराब हो गया है एला उससे इसका कारण पूछती है जिस पर क्रिस्टल बताती है कि शैद वो अपने ग्रूप के लिए एकदम यू उसकर पाती उसे लगता है कि वो कभी एक परफेक्ट जादू कर नहीं बन पाएगी और शैद अब उसे जादू करना छोड़ देना चाहिए तब एला उसे समझाती है कि इनसान को कोशिश करना कभी नहीं छोड़ना चाहिए और वो उसे खुद पर यकीन रखने को बोलती ह फिर जल्दी ही वो लोग उस फोरेस्ट तक पहुँच जाते हैं और क्लाउड उने वहीं छोड़कर वापस चला जाता है यहां उनका सामना एक बोलने वाले पेड़ से होता है जो खुद को इस फोरेस्ट का गाइड बताता है और कहता है कि मैं तुम्हें उस कैसल तक तुर क्रिस्टल अपने मौस फ्रेंड के साथ उनका ध्यान बठकाती है और पीछे से एला उस कैसल के अंदर चली जाती है वाँ उसे फोरेस्ट क्वेन का रूम दिखाई देता है जिसमें कुछ हजीब सी स्टैचूस रखे हुए हैं तब ही एक लैंप जिन्दा होकर उसके सामने आजाता है और कहता है कि तुम शकल से मुझे एक चोर लग रही हो वो एला से खुद को अपने साथ ले जाने को बोलता है और कहता है कि मैं रास्ते में तुम्हारे बहुत काम आऊंगा देखते ही देखते वो दूसरे स्टैचूस भी एला से यही रिक्वेस्ट करने लगते जिसमें एक जीनी और एक मैजिकल कार्पेट भी है फिर एला कलती से एक मैजिकल पेंटिंग में चली जाती है और एक के बाद एक उसे वहाँ कई खत्रों का सामना करना पड़ता है तब ही उन्हें फोरस क्वीन के आने की आवाज सुनाई देती है और एक लेडी एला को पेंटिंग से बाहा निकाल देती है लैम्प उसे जल्दी से एक अलमारी में चुपने को कहता है और तब ही क्वीन अपने रूम में आ जाती है वो समझ चाती है कि यहाँ जरूर कुछ गड़बड हुई है और अपने मैचिक से एला को अलमारी से बाहार निकाल देती है वो एला से इस तरह यहाँ आने का कारण पूछती है और तब ही उसे ढूंडते हुए क्रिस्टर और वो माउस वहाँ आ जाते है क्वीन को लगता है कि यह सब शायद यहाँ चोरी करने आए है और वो एक एक करके उन सब को कैद कर लेती है तब एला उसे बताती है कि हम तो यहाँ उस लाइफ स्टोन को लेने आए थे ताकि अपने फ्रेंड एलक्स की मदद कर सकें लेकिन फोरेस्ट क्वीन उन्हें बताती है कि तुम लोगों ने यहाँने में देर कर दी क्योंकि लाइफ स्टोन को तो डेजर्ट क्वीन ने पहले ही चुरा लिया है तब एला उसे एक डील करती है कि अगर हम लाइफ स्टोन को वापस ले आए तो आप हमें उसे अपने फ्रेंड पर यूज करने दोगी फोरेस्ट क्वीन उने समझाती है कि डेजर्ट क्वीन बहुत ही खतरनाक है और तुम लोग उसका मुकाबला नहीं कर पाओगे लेकिन एला पीछे हटने को बिल्कुल तयार नहीं होती लेम्प और बागी स्टैचूस भी क्वीन को उनका ओफर एक्सेप्ट करने को कहते हैं और कुछ सोच कर वो उनकी बात मानने को तयार हो जाती है फिर वो उन्हें आगे जाने के लिए एक मैप देती है और लेम्प को एक कड़े में बदल कर एला के हाथ पर बान देती है ताकि वो उन सब पर नजर रख सके आगे का सीन डैजर्ट कैसल का है जहां ओलाफ इस सारे प्लैन की जानकारी डैजर्ट क्वीन को देता है लेकिन उसे लगता है कि वो बच्चे उसका कुछ नहीं बिगार पाएंगे ताब वो लाफ कहता है कि आपको अपनी आर्मी के लिए एक जादुगर की जरूरत थी और मैं क्रिस्टल को बहला कर आपके पास ला सकता हूँ बदले में आपको मेरा किंग्डम पाने में मेरी मदद करनी होगी और डैजर्ट क्वीन भी इसके लिए तयार हो जाती है इधर आगे बढ़ते हुए एला को एक शोटकट नजर आता है लेकिन क्रिस्टल को लगता है कि उन्हें इस रास्ते पर आगे नहीं जाना चाहिए वो अपने मैजिक से इधर उधर खत्रा ढूनने लगती है लेकिन एला उसे समझाती है कि तुम बेवजा ही ओवर्येक्ट कर रही हो और हर जगा मैजिक यूस करने के कोई जरूरत नहीं है इस बात को लेकर उन दोनों में बहस हो जाती है और क्रिस्टल गुस्टे में उन्हें छोड़कर चली जाती है यही हम उलाफ को देखते हैं जो छुपकर उन पर नजर रख रहा था और वो क्रिस्टल से मिलने उसके पीछे जाता है आगे एला और उसके सात्यों को एक हट दिखाई देती है जिसमें धेर सारा खाना रखा हुआ है तब ही एक बिंजरा एला को कैद कर लेता है और पता चलता है कि यह एक शेतान बिल्ली का घर है वो वोल्टर को पकड़ कर खाने की कोशिश करती है लेकिन देखती है कि वोल्टर को उसकी बनाई डिशिस बहुत पसंद आई है यह देखकर उसे बहुत खुशी होती है क्योंकि वो हमेशा से एक शेप बनना चाहती थी लेकिन कोई भी उसकी डिशिस को पसंद नहीं करता था एला को ये सुनकर क्रिस्टल का ध्यान आता है और वो सोचती है कि ना जाने वो किस हाल में होगी उधर उलाफ क्रिस्टल से मिलने आता है और उसे बताता है कि तुमारे दोस्तों को तुमारे स्किल्स की कोई कदर नहीं है और अकर तुम डेजर्ट क्वीन के साथ मिल जाओ तो वो तुमें एक पावरफुल जादूगर बना देगी क्रिस्टल भी उसकी चलाकी को नहीं समझ पाती और डेजर्ट क्वीन का साथ देने को तयार हो जाती है इधर एला और मौसिस का सामने एक बेर से होता है और इससे पहले कि वो उन्हें चोट पहुचा पाए एला उसे अपने यहां आने का कारण बताती है बेर उसका दोस्तों के लिए प्यार देखकर बहुत इंप्रेस होता है और कहता है कि मैं तुम्हें यहां से सही सलामत जाने दूँगा लेकिन पहले तुम्हें मेरे लिए एक लेटर पढ़ना होगा पता चलता है कि यह लेटर उसके भाई ने उसे लिखा था जिसके साथ काफे टाइम पहले उसकी लड़ाई हो गई थी और रव वो सब कुछ बुला कर उससे दुबारा मिलना चाहता है एला समझ चाती है कि अपनों से अलग होना ही दुनिया का सबसे बड़ा दुख है और यह सोचकर उसे क्रिस्टल का ख्याल आता है और वो वोल्टर और मैणी के साथ उसे डूणने निकल जाती है अलाव भी डेजर्ट में उन्हें देख लेता है और क्रिस्टल की मदद से वो उन तिनों को एक स्पैल में कैथ कर लेते हैं एला भी क्रिस्टल को उसके साथ देख कर बहुत हैरान होती है और उसे समझाती है कि तुमें इस आदमे पर विश्वास नहीं करना चाहिए लेकिन क्रिस्टल पर इन बातों का कोई असर नहीं होता और वो उन्हें धोके बाज और सेल्फिश बताती है और लाव भी आग में गी डालने का काम करता है और कहता है कि अब तुमारी बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता और जल्दी ही क्रिस्टल एक पावरफुल जादूगर बन जाएगी एला एक बर फिर उससे माफि मांगती है और कहती है कि तुमारे भीना हम यहाँ तक कभी नहीं पहुन सकते थे और तुम अभी भी हमारी टीम का एक एहम इस्टा हो यह सुनकर क्रिस्टल को अपनी गल्दी का एहसास हो जाता है और अपने दोस्तों को अज़ाद करके वो अलाफ को इस पैल में कैद कर लेती है आगे वो एक लंबा रस्ता तैकर के उस कैसल तक आते है जिस तक जाने के लिए उन्हें एक ब्रीज क्रोस करना होगा लेकिन जैसे ही वो उसकी सेंटर में आते हैं वो ब्रीज टूटने लगता है और ये लोग बड़ी मुश्किलों से बचते हुए दूसरी तरफ आते हैं फिर कुछ बबल्स उन्हें उठा कर उपर पैलेस में ले जाते हैं और यहां उनका सामना उस डैसर्ट क्वीन से होता है वो उन्हें बताती है कि लाइफ स्टोन से मैं अपने डैसर्ट को हरा बरा करना चाती हूँ और यही मेरी डैस्टिनी है एला उससे किसी और तरीके के बारे में पूछती है जिस पर क्वीन कहती है कि मुझे अपने काम के लिए एक जादूगर की जरूरत है और अगर क्रिस्टल यहां रहने को तयार हो जाए तो मैं तुम्हें वो लाइफस्टोन यूज करने के लिए दे सकती हूँ क्रिस्टल उसकी बात मानने को तयार हो जाती है और एला को समझाती है कि इससे वो एलेक्स को फिर से इनसान बना सकती है और डेजर्ट क्वीन की मदद से उसका बड़ा जादूगर बनने का सपना भी पूरा हो जाएगा फिर desert queen उसके हाथ में वो life stone देती है लेकिन पता चलता है कि ये सब उसका एक plan था और उसने crystal को अपने spell में बांध लिया है उसे control करके ओईला को पहारी से नीचे गिरा देती है और crystal को अपने साथ castle में बर जाती है इधर एला किसी तरह बच जाती है और वोल्टर और मैनी के साथ उपर कैसल की ओर चड़ने लगती है उधर डैसर्ट कुइन क्रिस्टल से एक बार फिर सोचने को कहती है और बताती है कि मैं तुम्हारा परफेक्ट जादुगर बनने का सबना पूरा कर सकती हूं लेकिन क्रिस्टल ऐसा करने से मना कर देती है तब ही एला और उसके माउस महा आते हैं और क्रिस्टल को बातों में उलजा कर लाइफ स्टोन को चुरा लेते हैं क्रिस्टल भी स्पेल तूटने से आजाद हो जाती है और वो सब कैसल से बाहर आ जाते है desert queen गुस्से में उन पर attack करती है जिसकी लगती ही crystal एक doll में बदल जाती है Ella को ये देखकर बहुत दुख होता है और वो desert queen से इसका बदला लेने की सोचती है desert queen उस पर भी अपना spell यूज करने की कोशिश करती है लेकिन end time पर वहां forest queen आ जाती है forest queen Ella से वो life stone लाने को कहती है क्योंकि उसके बीना वो desert queen का मुकाबला नहीं कर पाएगी और ये सुनकर Ella तुरंतु से डूनने निकल जाती है पता चलता है कि वो life stone मैनी के पास है लेकिन तब ही उनके सामने ओलाफ आ जाता है वो उनसे stone चिनने की कोशिश करता है लेकिन Ella वहां आकर उस stone को पकड़ लेती है तब ही वो माउस ओलाफ पर attack कर देते है और इसी हड़बडी में उनके सासा तैला भी पहाड़ी से नीचे गिरने लगती है लेकिन इससे पहले कि वो लोग नीचे जमीन से टक्राए क्लाउड वहां आकर उन्हें बचा लेता है और बताता है कि डॉक्टर ने उसे उनकी मदद करने भेजा है फिर वो उड़ते हुए वापस कैसल की ओर आते हैं और देखते हैं कि डेजर्ट कुइन ने फोरेस्ट कुइन को ट्रैप कर लिया है एला किसी तरह बचते हुए उस्टोन को फोरेस्ट कुइन के और उचालती है लेकिन वो देखते हैं कि डेजर्ट कुइन भी उसे पकड़ने आ रही है तबी फोरेस्ट कुइन एला के हाथ में बन्नी उस लैम को एक्टिवेट करती है और उसकी रोशनी डेजर्ट कुइन को चकाचोंद कर देती है लाइफ स्टोन भी फाइनली फोरेस्ट कुइन की छड़ी तक पहुँच जाता है और वो डेजर्ट कुइन को उड़ा कर दूर फैंक देती है आगे हम उन सभी को फोरेस्ट कैसल में देखते हैं जहां क्वीन उने बताती है कि वो एलेक्स और क्रिस्टल में से किसी एक को ही ठीक कर सकते हैं। तब एलेक्स उससे क्रिस्टल को जिन्दा करने को कहता है क्यूंकि उसकी यहालत उसी की वज़ा से हुई है और एला को भी उसकी बात माननी पड़ती है। फिर क्वीन स्टोन की पावर से क्रिस्टल को ठीक कर देती है और हम देखते हैं कि वो इस बार एक नए रूप में है। स्पेल की चीजों को फिर से कठा करने को बोलती है फाइनली उसके स्पेल से एलेक्स फिर से इंसान बन जाता है और इसी के साथ हमारी ये मूवी भी खत्म हो जाती है तो दोस्तों अगर आपको ये मूवी पसंद आई हो तो प्लीज हमें लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू